दोस्तो हम सबका सपना होता है कि हमारा गुदका बंगलो या तो हमारी खुदकी जमीन हो जिस पर हम अपना सपनका घर बना सके लेकिन क्या आ जानता है कि बहुत जो प्लोट पर आप अपना खुद का घर बनाना चाते हो उसमें अलग-अलग टैप के प्लोट होते हैं और कौन से टैप के प्लोट पर आपका घर बनाना सेफ हो सकता है या तो रिस्की हो सकता है तो यह मैं आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में जिसमें मैं आपको बताऊं मेरे आप मेरे ऐसे वीडियो देख सके मेरा नाम हुसाइन तेयर मेरे फॉर्म का नाम है 53 और मैं प्रॉपर्टी कंसल्टेंट हूं पूना में और मैं क्लियर टैटल कमर्शिल और रेसिदेंशिल प्लॉट्स की कि अभी हम बात कर रहे है आर जोन प्लॉट्ट और एने प्लॉट्स सेल हो रहा है तो लोगों को लगता है कि यह दोनों सेम है एने प्लॉट्स और आर्जोन प्लॉट्स दोनों सेम है लेकिन इन दोनों में एक थोड़ा सा डिफ्रेंस है जो जो डिफ्रेंस मैं आपको इस वीडियो में दिखाना जाता हूं आपको कैसे प्लॉट् तो आप developer को तीन सवाल कर सकते हों कि आप इस plot थी मुझे NA की papers दिखाईए अगर यह plot NA है तो NA sanctions का मुझे papers चेक करना है second होगा कि उस जगे का plotting का design वो आपको दिखा रहा है क्या उसका sanction plan उसके पास है अगर वो जगा NA है तो उसके पास उसका sanction plan होगा वो plan आपको दिखा लेगा और तीसरी शीज़ आप उसको पूछी कि क्या इस plot पर nationalized bank का loan हो सकता है अगर NA plot जो होता है उसके कोई भी nationalized bank आराम से loan देती है लेकिन अगर वो plot NA नहीं है और R zone है तो nationalized bank जो है वो loan नहीं देती है बाकी बहुत सारी लग लग options है loan के लिए लेकिन nationalized bank से आपको loan नहीं मिलेगा अगर वो जगा NA नहीं है तो फिर R zone plot क्या है R zone plot का मतलब होता है residential zone R zone याने की residential zone उसका मतलब ही हो गया कि उस जगे में जहां पर plotting हो रहा है उस जगे में residential के लिए सारे resources available है जैसे कि वहां पर उस location में पानी अवालेबल है अपिर प्रॉब्लम क्या है आज हमका प्लॉट लेने में क्या प्रॉब्लम है आपको लिए सुची की वह डिलोपर है पैसे उसमें दूर होती है पहली चीज़ क्या होती है कि किसी भी plot को अने करके कनवर्ट करके उसको सेल करने में बहुत सारे complications होता है उसमें बहुत सारे legalities होती है बहुत सारे papers चेक होता है government के अदर और उसके बाद उसको अने का certificate मिलता है और दूसरा जो है कि उसके expenses बहुत जाद है किसी भी एक नार्मल प्लॉट को एने प्लॉट में तरने के लिए उसके इंदर बहुत सारे expenses होते हैं तो उसकी वज़े से उसका बढ़ आता है और उसकी वज़े से उसका आप जो आज़रों के प्लॉट लेते हो उसमें आपको प्रॉपर साथ बारा नहीं मिलता है कि जैसे अभी बहुत सारे है आप बहुत ही बड़े रिस्क नतरथ हो उसको निकाहे में उसका बहुत नाक नाकमे basta क्योंकि प्रॉपर डीमार्केशट में अगरल आपने मीनीमर्व गुंटे का प्लॉट लिया तो ही ratio प्लॉट में आप दो गुंटे का लेंगे तो भी आपको आपका इंडिविजल साथ बढ़ा मिलेगा और प्रॉपर डी मार्किशन मिलेगा इसना प्रॉब्लम यह है कि आर्जों प्लॉट में जो होता है वो प्राइविट लेओड आता है नॉर्मल सेंक्शन लेओड नहीं हो होगा कि यह घुंटे का और वाणगे जो होता है तो यह मतलब होता है 10 tad jicha जीटना पूलता है एक हहजार इनधी हजार प्लॉट खूलते हैं लेकिन ऐसमें अपको एक गुंते अंदर आपको वह गुंट करें느िज Bye करेंगे च silhouette करेंगें कम से कम 1200 या 2500 रुपए स्क्वार फिट हो जाता है अब इसमें डेवल्पर क्या गरता है डेवल्पर क्या गरता है कि वो आपको अपकी जितने की लोगों ने प्लॉट ली होता है उस लियाओट लिये होते है वो उन सब की सोसाइटी फॉर्म करता है और उन सब को एक शेर सेट प्लोट्स लेते हैं इसकी बहुत सारी रिजन है पहरी चीज है कि लैक आफ नॉलेज और एक्जामपल लोगों को पता ही निए कि आर्जोन के अंदर और एने के अंदर क्या डिफरेंस है दुसरी चीज है कि उसका प्राइस हमेशह कम है और सब कीकेशर हों कि तो ही गवर्मनर्ट की दिफट वरना नहीं मिलता है आर्जोन प्लोट में ऐसे कुछ नहीं है तो अगर आपने प्लॉट ले लिए और फ्यूचर में अगर किसी ने आकर बोला कि यह प्लॉट मेरा है और अगर उसके पास सपोर्टिंग डॉकुमेंट्स है तो भी आपको लिटिकेशन आपके प्लॉट में ल लिए और वीडियो बहुत सारे इमोशनल गेम्स इसमें कहते हैं बहुत सारे डेवलोपर क्या करता है कि एक कॉम्मुनिटी प्रोजेट बना देते हैं तो उसकी वजह से सामने वालों को थोड़ा एक इमोशनल अटेश्मेंट आजाता है चलब मेरी प्रोजेट है और उसकी कमेंट में लिख सकते हो कि आपको कौन कौन से टापिक पर आपको विडियो देखना पसंद है